विन सिटी डेवलपर्स की एक और शानदार पेशकश, जहांगीर पीर दरगाह से दो किलोमीटर पहले आबादी के बीचों बीच गांव से लगा हुआ वेंचर, फी गज सिर्फ पांच हजार रुपए, नकद या आसान अकसात पर। Natco pharma, PNG, Johnson and
Chairman A eighteen Telangana news Mohammed Azam Ali. Top five news A eighteen Telangana news का खास खबरनामा आज जुमेरात यानी थर्सडे बतारीख पंद्रह दिसंबर का दिन है। आइए बढ़ते हैं आज के अहम खबरों की जानिब। एक खातून को हुई जेल अपनी छः महीने की भतीजी का कत्ल करने के जुर्म में। तफसीलात के मुताबिक S H O Bhavani Nagar Amjad Khan के मुताबिक गिरफ्तार हुई अफराद की पहचान अर्शिया बेगम तीस साल से की गई, जो तालाब कट्टा की रहने वाली है। तीस सितंबर साल दो हज़ार पंद्रह को वो अपनी छः महीने की भतीजी खतीजा कुबरी, जो अर्शिया की बहन बाईस साल हलीमा बेगम की बेटी है, हलीमा के घर पर ही थी। जब हलीमा कुछ काम करने किचन गई हुई थी, तब अर्शिया ने छः महीने की बच्ची को उठाकर घर के पानी के सम में फेंक दिए। हलीमा को जब बेटी नहीं मिली, लड़की के वालिदैन पूरे घर की तलाशी किए। छः महीने की मासूम खतीजा घर के पानी के सम में पाई गई बेहोश हालत में। फ़ौरन लड़की को हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां डॉक्टर्स ने खतीजा को मुर्दा करार दिया। छः महीने की लड़की का कत्ल करने अर्शिया को गिरफ्तार किया गया। Commissioner task force south zone team और नामपल्ली पुलिस टीम ने मिलकर जुमेरात के दिन चार अफराद को गिरफ्तार किए फर्जी एजुकेशनल सर्टिफिकेट बनाने के जुर्म में। एब्रॉड में पढ़ने वाले ख्वाहिशमंद अफराद को फर्जी सर्टिफिकेट देते हुए उनसे बड़ी रकम वसूली जा रही थी गैर कानूनी तरीके से। पुलिस फर्जी इंटरमीडिएट और डिग्री सर्टिफिकेट जब्त किए जो मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ और बोर्ड्स के तहत जारी की गई थी। पुलिस ने सभी पर 420, 467, 468, 120 बी I P C section आयद किए और उन्हें नामपल्ली पुलिस स्टेशन और संतोष नगर पुलिस स्टेशन शिफ्ट किया गया। इस केस में और दो मुजरिम फरार बताए जा रहे हैं, उनकी तलाशी जारी है। आज जुमेरात के दिन गांधीनगर पुलिस स्टेशन हदूद के तहत दो अफराद जख्मी हुए धमाके के सबब। ये धमाका lower tank bund dumping yard में अचानक हुआ। इस धमाके में बाप और बेटा जख्मी बताए जा रहे हैं, उन्हें फौरन गांधी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, वो ज़ेर इलाज है। चिकड़पल्ली ए सी पी यदागिरी को जैसे ही इसकी इत्तला मिली, वो गांधीनगर इंस्पेक्टर मोहन राव और स्टाफ के साथ मुकाम हादसा पहुँच कर तहक़ीक़ात का आगाज़ किए और धमाका किस वजह से हुआ उस ताल्लुक से सबूत जमा करना शुरू किए। माँ और बेटी सब इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए पुलिस फिटनेस टेस्ट को क्लियर किए। अड़तीस साल थोला नागमनी, जो एक खातून पुलिस कांस्टेबल है, लेकिन बुध के दिन कुछ ऐसा देखने मिला जो हर बच्चा और माँ बाप चाहते हैं। खातून कांस्टेबल और इनकी इक्कीस साल बेटी थोला त्रिलोकिनी ने एक हैरान कर देने वाला कारनामा अंजाम दिए, क्योंकि वो दोनों पुलिस सब इंस्पेक्टर के ओहदों के लिए किए जाने वाले जिस्मानी फिटनेस टेस्ट में क्वालिफाई हुए थे। वो बुध के रोज़ यहाँ पर पुलिस परेड ग्राउंड्स पर तवज्जो का मरकज़ बन गए थे, जहाँ stipendiary cadet trainee police sub inspector constable की पोजीशन के इंतखाबात के लिए जिस्मानी कारकर्दगी टेस्ट, जिस्मानी पैमाइश के टेस्ट लिए जा रहे थे।
भारत राष्ट्र समिति के सदर तेलंगाना चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव के लिए आज का दिन काफ़ी मसरूफ़ रहा। जुमेरात के दिन आज दिल्ली में पार्टी नेशनल ऑफिस के इफ्तिताह के बाद कई मेहमान आए अपनी नेक तमन्नाओं का इजहार करने। आज सीएम केसीआर पूरा दिन सभी से मुलाकात करने में मसरूफ़ रहे उनके घर न्यू दिल्ली तुगलक रोड पर जुमेरात के दिन। इस मौके पर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर व एमपी हैदराबाद बैरिस्टर Asaduddin Owaisi भी आए और तेलंगाना चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव को दावत दिए अपनी दुख्तर की शादी में आने के लिए हैदराबाद में। नौहेरा शेख दोबारा सुर्खियों में। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट तहक़ीक़ात कर रही है नौहेरा शेख के केस के ताल्लुक से, जिसमें 78 करोड़ रुपीस के प्रॉपर्टी के ताल्लुक से है। Prevention of money laundering act 2002 के तहत तहक़ीक़ात की जा रही है। साल 2018 में इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने नौहेरा शेख के ख़िलाफ़ केस दर्ज किए थे और उन पर इल्ज़ाम आयद किया गया था कि उनकी कंपनी में पाँच हज़ार करोड़ रुपए से लाखों के रुपये दुनिया भर से कस्टमर्स के इन्वेस्ट किए हैं। इल्ज़ाम है कि उन्होंने झूठा वादा किया था सभी कस्टमर से कि वो छत्तीस फ़ीसद फ़ायदा लौटाएंगी, लेकिन वो नाकाम रही इन्वेस्टर्स को पैसा लौटाने। इतना ही नहीं, इन्वेस्टर्स के नुकसान की भरपाई के लिए एपेक्स कोर्ट इंडिया ने उन्हें इजाज़त दे दी है प्रॉपर्टीज़ बेचने के लिए।